हेलो स्टूडेंट्स, तो आज के इस वीडियो में हम देखने वाले हैं kaksha dasvin vigyan का smile 3.0 homework solution. तो आइए देखते हैं क्या है क्वेश्चन। थर्मिट अभिक्रिया किसे कहते हैं? तो बच्चों इसका आंसर हम देखते हैं। तो बच्चों इसमें आप यहाँ पर देख सकते हो कि आयरन ऑक्साइड के साथ एल्यूमिनियम की जो अभिक्रिया होती है, इस अभिक्रिया को थर्मिट अभिक्रिया कहते हैं। इसमें क्या होता है कि जो यहाँ पर रासायनिक समीकरण बनी हुई ये आपको लिख लेना है बच्चों, तो इसे ही थर्मिट अभिक्रिया कहती है। और इसमें क्या बनता है, लास्ट में उष्मा बचती है, है ना। तो ये आपका थर्मिट अभिक्रिया हो गया है। अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। अगले क्वेश्चन में बताया जा रहा है बच्चों कि अत्यंत अभिक्रियाशील धातुओं के ऑक्साइड का अपचयन कर उनसे धातुओं को प्राप्त नहीं किया जा सकता, क्यों? तो आइए देखते हैं इसका आंसर हम। तो बच्चों यहाँ पर आपको बताया जा रहा है कि सोडियम, मैग्नीशियम, कैल्शियम, एल्यूमिनियम आदि के ऑक्साइड का अपचयन कर उन्हें धातुओं में परिवर्तित नहीं किया जा सकता। इन धातुओं की बंधुता कार्बन की अपेक्षा ऑक्सीजन के प्रति अधिक होती है, है ना। इन धातुओं को विद्युत अपघटनीय अपचयन द्वारा प्राप्त किया जाता है। तो ये इसका आंसर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं हम। अगले क्वेश्चन में बोला जा रहा है कि निम्न के उत्तर दो। तो यहाँ पर दिखाया जा रहा है यस दलेपन में किस धातु की परत चढ़ाई जाती है। तो आइए देखते हैं। तो बच्चों यहाँ पर दिखाया जा रहा है कि यस दलेपन में जो है जस्ते या जिंक की जो पतली परत चढ़ाने की जो विधि है वो क्या कहलाती है, यस दलेपन। तो आपका जो आंसर आ जाएगा वो आ जाएगा जस्ते या जिंक की परत चढ़ाई जाती है। अगले क्वेश्चन पर चलते हैं हम। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सीसा व टीन की मिश्र धातु क्या कहलाती है। तो आइए देखते हैं इसका आंसर हम। तो बच्चों यहाँ पर दिखाया जा रहा है कि सीसा एवं टीन की जो मिश्र धातु है
8400400400। जी हाँ, याद कर लीजिए व्हाट्सअप नंबर, क्योंकि अब चाहे आपका मैथ्स का सवाल हो या फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी का, आपके हर डाउट, हर क्वेश्चन का मिलेगा तुरंत Video Solution, वो भी सीधा आपके व्हाट्सएप पर। बस अपने फ़ोन में Doubtnut का 8400400400 व्हाट्सएप नंबर सेव कर लीजिए और चैट ओपन कीजिए। फिर जो भी आपका डाउट है उस सवाल की आपको बस photo खींचनी है, उसे crop करना है और पाँच second में आपको उसका Video Solution मिल जाएगा। क्लास छः से बारह, IIT-JEE, NEET, CBSE boards और सभी State Boards के बच्चों के लिए। तो देर किस बात की, अभी जाइए 8400400400 पर अपना सवाल व्हाट्सएप कीजिए और अपने सभी डाउट्स को आउट कीजिए। लिंक डिस्क्रिप्शन में।
वो क्या है, सोल्डर है, जिसका गलनांक बहुत कम होता है, यानी कि आपका आंसर आ जाएगा सोल्डर। अगले क्वेश्चन पर चलते हैं हम। अगले क्वेश्चन में बोला जा रहा है बच्चों कि सिल्वर की वस्तुएं वायु में खुला छोड़ने पर कुछ दिन में काली क्यों हो जाती है। तो आइए देखते हैं इसका आंसर हम। तो बच्चों यहाँ पर दिखाया जा रहा है कि सिल्वर की वस्तुएं खुली वायु में कुछ दिन छोड़ देने पर काली हो जाती है। सिल्वर का वायु में उपस्थित सल्फर के साथ अभिक्रिया कर सिल्वर सल्फाइड की परत बनने के कारण ऐसा होता है। तो ये आपको यहाँ से यहाँ तक पूरा आंसर लिख लेना है बच्चों, ठीक है। अगले क्वेश्चन पर चलते हैं हम। अगले क्वेश्चन में दिखाया जा रहा है, क्या पूछा जा रहा है कि भर्जन और निस्तापन में अंतर बताओ। तो आइए देखते हैं इसका आंसर हम। तो बच्चों यहाँ पर देख सकते हो आप, भर्जन का प्रयोग सल्फाइड अयस्कों के लिए किया जाता है, जबकि निस्तापन का प्रयोग हाइड्रेटिक अयस्कों के लिए किया जाता है। भर्जन में अयस्क को वायु के उपस्थिति में गर्म किया जाता है, जबकि निष्पातन में, निस्तापन में अयस्क को वायु की अनुपस्थिति में गर्म किया जाता है। इसमें SO2 गैस उत्पन्न होती है, इसमें CO2 गैस उत्पन्न होती है। अगले क्वेश्चन पर चलते हैं हम। अगले क्वेश्चन में बच्चों बोला जा रहा है कि एनोड पंख किसे कहते हैं। तो आइए देखते हैं इसका आंसर हम। तो बच्चों यहाँ पर देख सकते हो कि विद्युत अपघट्य से जब विद्युत धारा प्रवाहित की जाती है तब एनोड पर स्थित अशुद्ध धातु विद्युत अपघट्य में घुल जाती है। इतनी ही मात्रा में शुद्ध धातु विद्युत अपघट्य से कैथोड पर निक्षेपित हो जाती है। विलेय अशुद्धियाँ विलयन में चली जाती है तथा अविलेय अशुद्धियाँ एनोड तली पर निक्षेपित होती है, हो जाती, जिसे एनोड पंख कहते हैं। तो जो विलेय अविलेय अशुद्धियाँ हैं वो एनोड तल पर जमी हो जम जाती है, निक्षेपित हो जाती है, उसको कहते हैं एनोड पंख। तो यहाँ पर पूरा आंसर आप देख सकते हो बच्चों, है ना। तो इसी प्रकार के डेली homework Solution के लिए हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching.